हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। दोस्तों, अगर आप रोज़मर्रा की सब्जी खा खा के बोर हो गए हो तो आप एक बार इस तरीके से सब्जी ज़रूर ट्राई करना, आप सभी को ये बहुत पसंद आएगी। कम सामान में बन जाती है, कम मेहनत लगती है और बहुत ही डिलीशियस सब्जी बनकर तैयार होती है। तो दोस्तों चलिए देख लेते हैं हम इस डिलीशियस सब्जी के लिए क्या प्रोसेस करते हैं। तो दोस्तों इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने सब्जी को काट लिया है। तो अब हम चलते हैं इसको बनाने के लिए। तो कढ़ाई में मैंने पाँच से छः बड़े चम्मच तेल डाल दिया। तेल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। तो अब मैं इसमें आलू डाल दूँगी। तो दोस्तों मैंने तीन मीडियम साइज़ के आलू को धुल के, छील के और इस तरीके से गोल गोल टुकड़ों में कट कर लिया है। और ये टुकड़ा वो काफ़ी ज़्यादा पतला नहीं है, हल्का मोटा ही है। तो हम इसको तेल में हल्का सुनहला रंग आने तक मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारा जो आलू है उसमें अच्छा सा कलर आ चुका है, एकदम सुनहला रंग आ गया है। तो बस अब हम इसको ट्रांसफ़र कर लेंगे एक बर्तन में। तो ये देखिए मैंने इसको ट्रांसफ़र कर लिया है और बहुत ही सुंदर हमारा आलू रेडी हो चुका है। और दोस्तों मैंने तेल को थोड़ा कम कर दिया है। ये अब दो बड़े चम्मच इसमें तेल है। इसमें मैंने थोड़ी सी हींग डाली है जिससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। इसी के साथ दोस्तों मैंने छः सात कलियाँ लहसुन की, दो से तीन हरी मिर्ची को कट कर लिया बीच से और इसके साथ मैंने एक प्याज को इस तरीके से गोल गोल काटा है। जब इसके लच्छे बन जाते हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है देखने में भी और खाने में भी। तो मैंने इन सभी को मिक्स कर दिया। इसी के बाद में मैं इसमें डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच जीरा और एकदम ज़रा सा मैंने यहाँ पर मेथी का दाना डाला है। इन दोनों का फ्लेवर इस सब्ज़ी में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है, तो ये आप डाल दीजिए और इन सभी को हम दो से तीन मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो इसका कलर चेंज हो चुका है। हमारे प्याज, लहसुन सब कुछ अच्छे से भुन चुके हैं। तो मैंने इसमें डाल दिया है एक बारीक कटा हुआ टमाटर और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसके बाद में हम डाल देंगे कुछ मसाले। तो दोस्तों इसमें मैं एकदम सिंपल से मसाले डाल रही हूँ। एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा छोटा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। और दोस्तों मिर्ची आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो इन मसालों को टमाटर के साथ में हम दो से तीन मिनट तक अच्छे से भून लेंगे लो फ्लेम पर, जब तक कि टमाटर अच्छे से गल जाए और मसालों से अच्छी खुशबू आने लगे। तो ये मसालों को मैंने तीन मिनट भून लिया है। हमारे मसाले एकदम अच्छे से भून चुके हैं, बहुत ही अच्छी खुशबू भी आ रही है। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ हमारे आलू, जो कि हमने पहले फ्राई करके लिए थे, तो वही आलू हैं। जब आप आलू को फ्राई कर लेते हो तो इस सब्ज़ी का स्वाद बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो मैंने आलूओं को भी दो से तीन मिनट भून लिया है। इसके बाद में मैंने एक गिलास पानी डाल दिया है। तो पानी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं।
यहाँ पर मैंने एक छोटा चम्मच नमक डाल दिया है और एक चौथाई छोटा चम्मच मैंने गरम मसाला डाला है। गरम मसाला का टेस्ट इसमें बहुत अच्छा आता है तो इसको अच्छे से मिक्स कर दिया मैंने। अब इसको हम ढक देंगे और इसको पाँच मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पर अच्छे से पकने देंगे। तो दोस्तों यहाँ पर पाँच मिनट हो चुके हैं, हम सब्जी को चेक कर लेते हैं और आप ये देखिए हमारी एकदम परफेक्ट सब्जी बन कर के रेडी हो चुकी है। अगर आपको सब्जी एकदम ज़्यादा गाढ़ी चाहिए तो आप थोड़ा और पका सकते हैं, लेकिन ये एकदम परफेक्ट होती है। हमारा आलू अच्छे से पक चुका है। दोस्तों ये सब्ज़ी मैंने थोड़ी सी पतली रखी है क्योंकि ये आप चावल के साथ भी खा सकते हैं। इसमें मैंने थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल दिया है। और दोस्तों आप ये सब्ज़ी चाहे पराठे रोटी के साथ खाइए चाहे चावल के साथ, ये सभी के साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो बस हमारी सब्ज़ी बन करके तैयार है। हम गैस को बंद कर देंगे और इसे सर्व कर लेंगे। तो ये लीजिए तैयार है हमारी बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस सब्जी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। तो फिर चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. Bye bye.